नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे SP joyful and motivation channel में। मैं joyful और motivation दोनों को एक साथ मिक्स करके किस प्रकार हमको जीना है ये बताऊंगी। एक वर्ड है ना जो joyful, तो joyful मतलब हम किस प्रकार खुशी से रह सके और motivation भी कैसे रह सके। अक्सर हम काम एक काम ऐसे करते हैं कि जिस चीज़ से हमें खुशी तो मिलती है पर हम मोटिवेट नहीं हो पाते, और जिससे हम मोटिवेट होते हैं उससे हमें खुशी नहीं मिलती है। तो इन दोनों में किस प्रकार एक जैसा जुड़ाव हो, मैं इसके बारे में बात करने जा रही हूँ। जब हम बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, हमें खुशी किन चीज़ों से मिलती है? घूमने से मिलती है, फिरने से, और जो जो चीज़ें हमें अच्छी लगती है पर उससे हमारा जीवन का करियर नहीं बन पाता है। और जिससे हमारा करियर बनता है, माना हम पढ़ाई को ले लेते हैं, अगर हम पढ़ाई तो करते हैं पर मन मार के करते हैं क्योंकि हमें अच्छा नहीं लगता है वहाँ पे बैठ के पढ़ते रहने का, बट हमें पढ़ना पड़ता है। तो हम कैसे joyful बनाएं कि हम खुश भी रहें और मोटिवेट भी रहें। इसके लिए हमें अपना टाइम टेबल सेट करना होता है। ऐसा भी नहीं है कि हम बार बार पढ़ाई ही करते रहें और ऐसा भी नहीं है कि हम केवल खुशियाँ ही मनाते रहें और उससे हमारा कुछ हुआ हुए भी नहीं, सही भी नहीं हो। तो इसका एक एग्जाम्पल हम कह सकते हैं कि हमको बहुत ही अच्छे से अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, मतलब बहुत ही अच्छे से जीना। जीना किसे कहते हैं? एक है एक है कि हम जी तो रहे हैं पर परेशानी में, और एक है कि हम बहुत ही खुशी से जी रहे हैं। जब इंसान खुश होता है ना तो तब उसको पता ही नहीं चलता कि जीवन से कब बुढ़ापा आ गया। लेकिन जब इंसान परेशानियों में रहता है तो वह सोचता है कि ये दिन भी कैसे गुजरेंगे, क्योंकि बहुत ही मुश्किल भरे होते हैं। दोनों में यही फ़र्क है। तो बात ये नहीं है कि हमारे पास पैसा कम है और हम हमेशा ही दुखी रहे, ये भी अच्छी बात नहीं है कि हमें छोटी से छोटी चीज़ों से खुश होने के मौके ढूंढने चाहिए, क्योंकि हम अपने लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें ढूंढ सकते हैं जिससे हमें खुशी मिलती हो।
अगर हम कभी कभी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं तो हम अपने मम्मी पापा के साथ बैठ के बातें करके और अपना टाइम थोड़ा बिता सकते हैं ना। वो ही तो हमारे घर में बेस्ट फ्रेंड होते हैं। और चाहो तो हम कुछ अपने ही मनोरंजन के लिए कर लें, लेकिन मनोरंजन का टाइम इतना होना चाहिए कि हम पढ़ाई भी कर सकें। पढ़ने के लिए हमें कैसे टाइम लगाना है? जैसे बाई चांस हम सुबह के दो घंटे पढ़ते हैं, जल्दी उठ जाना चाहिए। वैसे मिनिमम बहुत अच्छा टाइम सभी लोग पाँच बजे को ही मानते हैं। अगर हम पाँच बजे उठते हैं तो एक घंटा हमें पढ़ने के लिए ज़रूर लेना चाहिए। उसके बाद हमें दस पंद्रह मिनट व्यायाम के लिए लेना चाहिए। उसके बाद हम धीरे धीरे करके अपना जो जिससे हमें खुशी मिलती है ना, उस टाइम सेट को बढ़ाएँ। और जैसे हम खुशी भी मना रहे हैं और अपने motivation काम भी कर रहे हैं। माना कि हम चलते चलते अपना कुछ चैप्टर याद करते करते चल रहे हैं तो हमें टाइम का भी पता नहीं चलेगा और हमारा जो स्टडी है वो भी हो जाएगा। अब बात आती है कि हमेशा हमारी खुशी कैसे बनी रहेगी? हमारी खुशी हमारे, अब इससे बात आ ही जाती है कि सनातनी होना क्यों आवश्यक है? क्योंकि सनातन का अर्थ होता है कि हम बुरे काम ना करें। अगर हम बुरे काम नहीं करते हैं तो हम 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 खुश ही रहते हैं। कभी हमसे कोई बुरा काम हो जाता है तो आपने देखा होगा दिन भर हमें बेचैनी होती है, हम क्या करेंगे, कोई हमें सुन लेगा, कुछ कहेगा, क्या कहेगा, इसकी वजह से हम दिन भर परेशान रहते हैं। लेकिन जब हम कुछ गलत नहीं करते हैं ना तो हम, हमें कोई फ़िक्र नहीं होती है, कोई क्या कहेगा, कैसे कहेगा। तो सनातनी होना इसलिए आवश्यक है ताकि हमारा जो है, हमारा जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना, वो बना रहे। तो मैं यही कहना चाहती हूँ, इन सभी चीज़ों को मिल के जिए हम। धन्यवाद। आपको मेरी वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताइए। अगर आपको अच्छी लग रही है तो मैं और भी वीडियो बनाऊंगी। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.